दोस्तो बहुत जल्द बॉलिवुड के चॉकलेटी बॉई और नेशनल क्रश बन्चुकी रश्मिका मंदाना एक साथ नजर आने वाले हैं फिल्म एनिमल में जिसका टीजर और पोस्टर भी हमें देखने को मिल चुका है और इस टीजर में दोनों लिप लॉक करते नजर आ रही हैं जिसे देखकर जब हैरान हो चुके हैं और अब अपनी तरह तरह के रियाक्शन दे रही हैं इसी बीच रनबीर कपूर की धरम पतनी आलिया भट ने भी उनके लिप लॉक सीन पर एक जबदस रियाक्शन दिया है जिसे सुनकर आपके होश उठ जाएंगे पर आखिर क्या कहा है आलिया भट ने आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं अगर जानना चाहते हैं आप भी तो जुड़े रहे हैं हमाई साथ वीडियो के अंध तक पर उससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें जब से फिल्म एनिमल का टीजर और फर्स लूग पोस्टर्स रिलीज हुए हैं फैंस के बीच जबदस्त क्रेज दिख रहा है वो रनबीर कपूर बॉबी देओल और रश्मिका मंदाना स्टार और इस फिल्म के ट्रेलर का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं लेकिन ट्रेलर से फहले मेककस ने एक नया पोस्टर रिलीस किया है जिसने तहल का मचा दिया है एनिमल के नये पोस्टर में एक 30 साल के रनबीर कपूर 14 साल छोटी रश्मिका मंदाना को लिप किस करते नजर आ रहे हैं ये लिपकिस पोस्टर दरसल एनिमल के गाने हुआ मैं का है जिसे 11 अक्टूबर को रिलीस किया गया है उसी गाने को प्रमोट करने के लिए मेकर्स ने ये पोस्टर जारी किया है इसमे रनबीर कपूर और रश्मिका मंदाना एक एर क्राफ्ट में कॉक्पिट में है और एक द ट्रेलर देखने के बाद से ही फैंस रनबीर और रश्मिका मंदाना की कैमिस्ट्री की तारीफ कर रहे हैं फिर्म डियर कॉमरेट में रश्मिका मंदाना का विजदेवर कोंडा के साथ किसिंग सीन था जिसके कारण लोगों ने एक्ट्रोस को खूप जली कटी सुनाई थी सब एक्ट्रोस ने एक इंटर्विव में बताया था कि वो उस ट्रोलिंग के कारण रात भर रोती रही थी आपको बता दे कि रनबीर और रश्मिका के ये गाना रिलीज होने के तुरंद बाद हिट हो गया है और अब रनबीर की पतनी आलिया भट ने भी इस पर अपना रि वेल दोस्तों आलिया भट के इस रेक्शन के बारे में जानकर आपका का कहना है अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ये ऐसी तमाम ख़बरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले